KMD keys और OBDSTAR में आप सभी का स्वागत है। आज है हमारे पास गाड़ी LANDROVER FREELANDER 2 जिसकी ऐड की PROGRAMMING हम करेंगे अपने KMD DP+ की मदद से। So yes, today we have with us LANDROVER FREELANDER 2 for which we'll do add key programming with help of our KMD DP plus. So let's go in the car and check how to do it. तो आइए चलते हैं गाड़ी में और देखते हैं कि हमें ऐड की PROGRAMMING किस तरीके से करनी है, जिसके लिए हमें सबसे पहले गाड़ी के अंदर अपना ओबीडी कपलर कनेक्ट करना है। ओबीडी कपलर के बाद ये हमारा KMD DP+ है। जैसे कि हम देख सकते हैं हमने अपने KMD DP+ के बैक स्टैंड की मदद से हम इसको स्टीयरिंग के ऊपर हैंग भी कर सकते हैं and we can also keep it on the seat. हम कहीं पे भी टेबल पे भी बहुत ईजिली अपने बैक स्टैंड की मदद से रख सकते हैं। अब हम एग्री करने के लिए पूरे एग्रीमेंट को ऊपर करके एग्री कर देंगे। एग्री करने के बाद ये हमारी दो चाबियां हैं, एक ओरिजिनल है और एक हमारी जो है जो हमने ऐड करनी है। ओरिजिनल से हम देखते हैं तो हमारी गाड़ी जो है वो स्टार्ट भी हो रही है। हमने गाड़ी को बंद करने के बाद ओरिजिनल चाबी को गाड़ी से बाहर रख दिया। Now we'll use our second key which will we which we have to add. हमने इसको ऐड करने के लिए देख रहे हैं तो हमारे को लिखा आ रहा है कि smart key not found, refer to the handbook. तो अभी हम इसकी ऐड की के प्रोसेस को चालू करने लगे हैं, जिसके अंदर हमें सबसे पहले कार ईमो में जाना है, फिर यूरोप में जाना है, फिर उसके बाद हमें लैंड रोवर जैगुआर में जाना है, हमारा एमसीयू अपग्रेड होगा, ऑथराइज होगा। उसके बाद हमारी गाड़ी है LANDROVER, we'll choose vehicle, then our car is Freelander 2। After choosing Freelander 2 we have to choose proximity, क्योंकि प्रॉक्सिमिटी है 2013 PLUS है। देन हम चेक करेंगे कि हमें ऐड की करनी है, ऑल स्मार्ट की लॉस्ट करना है या हमें REMOTE स्मार्ट की रिन्यू करना है। अभी हमें ऐड की करनी है तो हम ऐड की करेंगे। अगर आपके पास ऑल की लॉस्ट है आप ऑल की लॉस्ट भी कर सकते हैं। तो अभी ऐड की में हमारा इग्निशन बंद है, जैसे कि इसने बोला switch ignition off. Configuring the system it will take about 3 to 5 minutes. हमारा मीटर अपने आप ऑन हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो अपने KMD DP+ की मदद से। उसी के साथ कॉन्फ़िगरेशन चालू हो चुकी है। इसने हमारे को सॉफ्टवेयर का नाम भी बता दिया। हमने एंटर प्रेस कर दिया, कॉन्फ़िगरेशन जो है वो फिर दोबारा चालू हो गई। अब ये हमें बोलेगा कि हमारे को अपनी चाबी को हाथ में रखना है। हमारी number of current keys 1 है इस टाइम पे, गाड़ी के अंदर एक चाबी चढ़ी है। So be ready for programming the next key. हमारे को चाबी अपने हाथ में होल्ड करनी है। Please hold the smart key in your hand. अब हम एंटर दबा देंगे। अनलॉक बटन को हमें 1 से 5 सेकंड तक दबा के रखना है। उसके बाद मशीन अपने आप कॉन्फ़िगरेशन करेगी और उसके बाद फिर दोबारा हमें कंफर्म करने के लिए 1 से 5 सेकंड के लिए दबा के रखना था। उसके बाद हमने एंटर दबा दिया, हमारा काम सक्सेसफुल हो गया। सक्सेसफुल होने के बाद हमारा प्रोग्रामिंग कंप्लीट हो गई। तो आइए चलते हैं, देखते हैं कि हमारी इस चाबी से गाड़ी अब स्टार्ट हो रही है या नहीं हो रही। विद इन फ्यू मिनट्स हमने LANDROVER FREELANDER 2 का काम कर लिया। चाबी अभी ओरिजिनल अभी भी हमारी भारी है। तो आइए देखते हैं, हमारी गाड़ी सक्सेसफुली ऑन भी हो गई और सक्सेसफुली स्टार्ट भी हो गई। तो अब हम चेक करेंगे कि हमारी गाड़ी का जो REMOTE है वो किस तरीके से काम कर रहा है। So now let us check the smart key how it is working. तो अभी हम REMOTE को चेक करेंगे। हमने लॉक दबा दिया, हमारी कार लॉक हो गई और हमने ओरिजिनल REMOTE से अनलॉक दबाया, हमारी कार अनलॉक हो गई, जैसे कि हम देख सकते हैं। Now we will check our K M D three one two hash smart key. हमने लॉक प्रेस कर दिया, लॉक हो गया। हमने अनलॉक प्रेस कर दिया, अनलॉक हो गया। इसके अंदर हमने K M D three one two hash की स्मार्ट की यूज़ करी है और आप इसके अंदर K M D eight five one hash की भी स्मार्ट की यूज़ कर सकते हैं। So with help of our KMD DP Plus today we have successfully done add key programming for Smart Key Land Rover Freelander 2. आज हमने सक्सेसफुली बहुत ही इजीली और बहुत ही जल्दी हमने अपने KMD DP Plus की मदद से LANDROVER FREELANDER 2 की ऐड की PROGRAMMING करी है स्मार्ट की की बहुत ही सक्सेसफुली। तो अगर अभी तक आपने KMD DP Plus book नहीं कराया तो जल्द से जल्द KMD DP Plus को बुक कराइए। Please hurry up and book your KMD DP Plus as soon as possible. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें and please do hit the like button, share and subscribe the channel. धन्यवाद, जय हिंद।